फ्रेंड्स, ये मेरा croton का प्लांट है जो कि अभी बहुत अच्छी कंडीशन में दिख रहा है। इसमें न्यू लीव्स आ रही हैं, साथ में न्यू ब्रांचेस भी बहुत सारी आ रही हैं। लेकिन ये प्लांट जून के महीने में ऑलमोस्ट डेड होने वाली कंडीशन में चला गया था। लीव्स इसकी डाउन हो गई थी, साथ में प्लांट पूरे तरीके से डेड वाली कंडीशन में आ गया था। सो इस प्लांट को मैंने करीब डेढ़ से दो महीने के समय में रिकवर किया है। इसकी रिकवरी किस तरीके से की है पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। सो इसलिए टॉपिक को पूरा देखिएगा, जिससे आपका भी कोई अगर प्लांट इसी तरीके से डेड हो रहा है, नहीं समझ में आ रहा है कि क्या हुआ है, तो उसे आप इस तरीके से रिकवर करके बचा सकते हैं। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं अनूप, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं bagiya ki ABC. फ्रेंड्स, किसी भी डेड होते प्लांट की रिकवरी बिल्कुल भी आसान नहीं होती है। कोई प्लांट अगर ख़राब हो रहा है तो उसके पीछे बहुत सारे रीज़न होते हैं। प्लांट ओवर वाटर से, अंडर वाटर से, क्लाइमेट के कारण, रूट्स में कोई प्रॉब्लम हो, पेस्ट का अटैक हो, ऐसे बहुत सारे रीज़न होते हैं किसी भी कारण से ख़राब हो सकता है। तो अगर आपको प्लांट को रिकवर करना है तो सबसे पहले आपको रीज़न को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि प्लांट मेरा किस कारण से ख़राब हो रहा है। अगर आप उसको नहीं जान रहे हैं और आप सीधे उसकी रिकवरी पे काम करना स्टार्ट कर देंगे तो प्लांट आपका नहीं बच पाएगा। हो सकता है जो प्रयास आप कर रहे हैं वही आपके प्लांट को और भी ज़्यादा ख़राब करके उसे मार दें। तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि प्लांट क्यों ख़राब हुआ। मेरा ये प्लांट आउटडोर में, टेरेस गार्डन में, शेड में रखा हुआ है, जहाँ पे इसे इस तरीके के ग्रीन नेट से छन करके सुबह और शाम को धूप मिल जाती है। करीब एक से दो घंटे की दिन भर में इसे धूप मिलती ही मिलती है, ब्राइट लाइट मिलती है, खुला उजाला मिलता है, पानी में बहुत बैलेंस देता हूँ, फर्टिलाइज भी मैं सही तरीके से करता हूँ, सब कुछ सही था, फिर भी प्लांट ख़राब हो रहा था। तो उसके पीछे रीज़न नहीं समझ में आ रहा था। तो स्टार्टिंग में सबसे पहले मैंने इसे अच्छे से क्लीन करके, नहला के, लीव्स को साफ़ सुथरा करके और फिर मैंने इसे इंडोर में शिफ्ट कर दिया। इसकी जितनी भी लीव्स थी सारी मुड़ी हुई थी नीचे की तरफ, ऊपर की लीफ केवल एक या दो उठी हुई थी, तो थोड़ा सा होप था। करीब 10 से 15 दिन मैंने इसे इंडोर में रखा, लेकिन फिर भी मुझे रिजल्ट नहीं मिला। लीव्स जो है ऊपर वाली भी धीरे धीरे नरम पड़ने लग गई। जब इसकी लीव्स नरम नहीं रहती हैं, कड़क रहती हैं, तब प्लांट आपका हेल्दी रहता है। लेकिन जैसे ही ये नीचे की तरफ मुड़ी, नरम पड़ी, इसका मतलब ये है कि प्लांट आपका ख़राब हो रहा है। सो यहाँ पे मैंने लीव्स को चेक किया, जो टॉप की लीफ थी जो सीधी थी पहले, वो भी जब नरम पड़ने लग गई तो मुझे समझ में आया कि प्रॉब्लम बहुत बड़ी हुई है। यहाँ पे एक बात अच्छी थी कि प्लांट की लीव्स नीचे नहीं गिर रही थी खुद से। अगर नीचे लीव्स गिर रही होती तो ओवर वाटर या अंडर वाटर वाली प्रॉब्लम होती, तभी लीव्स डाउन होती हैं, गिरती हैं सूख सूख के या ख़राब होके सड़ के। ऐसे पूरी मुड़ जाएंगी तो ओवर वाटर वाली प्रॉब्लम है और नीचे गिरने लग जाएंगी तो अंडर वाटर वाली प्रॉब्लम है। तो दोनों ही नहीं हो रहा था, केवल नीचे से मुड़ रही थी हल्की हल्की। तो यहाँ पे समझ में आया कि इससे सही नहीं होगा, तो फिर मैंने इसे वापस से बाहर लिया। पहले मैंने इसे अंदर रख दिया था, जब मैंने वापस बाहर लिया तब मैंने इसके ग्रोथ हार्मोन पे काम करने का सोचा। मेरे पास में दो ऑप्शन थे, या तो मैं इसके अंदर में रिपोर्टिंग कर दूं, इसको निकाल के सॉइल से वापस निकाल के फिर से लगा दूं, या दूसरा तरीका है मैं इसके ग्रोथ हार्मोन के ऊपर में काम करूं। पिछले साल मेरा गोल्डन डस्ट रिपोर्टिंग के कारण ख़राब हुआ था, तो मैंने रिपोर्टिंग को पूरे तरीके से अवॉइड किया क्योंकि गर्मी ज़्यादा थी और अप्रैल के बाद में मई के महीने में ही इसमें प्रॉब्लम देखने को मिली थी और मई के महीने में गर्मी बहुत बढ़ गई थी, हीट वेव चलने लग गई थी।
तो प्लांट मेरा हीट वेव से भी ख़राब हो सकता है, या इसमें उस समय फ्लावरिंग हुई थी तो फ्लावरिंग के कारण इसके ग्रोथ हार्मोन कम हो गए, तो भी ये रीज़न हो सकता है। सो मैंने इसमें यहाँ पे ये सोचा कि हो सकता है हीट वेव या हो सकता है ग्रोथ हार्मोन या दोनों फ्लावरिंग के कारण, दोनों में से कोई भी रीज़न हो सकता है या दोनों ही हो सकते हैं। तो फिर रिकवरी के लिए मुझे इसके ग्रोथ हार्मोन पे ही काम करना था, तो मैंने इसकी जितनी भी लीव्स थी सारी निकाल दी और इसके बाद में सॉइल के अच्छे से गुड़ाई करके मैंने इसमें आरओ का ही पानी दिया और इसके साथ में फिर मैंने इसकी सॉइल के अंदर में अप्लाई किया ह्यूमिक एसिड। करीब 10 ग्राम के आसपास मैंने ह्यूमिक एसिड इसकी सॉइल के अंदर में मिला करके 1 लीटर पानी में अच्छे से अप्लाई किया और उसके बाद में फिर मैंने इसमें पानी देना पूरे तरीके से बंद कर दिया, क्योंकि प्लांट पे लीव्स नहीं है तो प्लांट को किसी भी तरीके से एक्स्ट्रा मॉइस्चर की रिक्वायरमेंट नहीं है। और मॉनिटरिंग भी मैंने करता रहा हूँ, इसकी सॉइल अगर साइड से ड्राई हुई है तभी मैंने पानी दिया है, नहीं तो पानी नहीं दिया है। अगर मिट्टी इसकी साइड से नहीं सूख रही है, मतलब नीचे पानी है, तो आपको पानी देने की जरूरत नहीं है। अगर प्लांट को रिकवर कर रहे हैं गर्मियों के समय में, ये बात ध्यान रखें। किसी भी मौसम में ये ध्यान रखना है कि सॉइल अगर साइड से चिपकी हुई है, मतलब यह है कि सॉइल में नम है। अगर सॉइल छोड़ रही है साइड से तो मतलब सॉइल पूरे तरीके से ड्राई हो रही है, आपको पानी देने की ज़रूरत है, ये बात सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने वाटर का इसमें बहुत अच्छे से ध्यान रखा और इसके साथ में मैंने इसकी सॉइल के अंदर में ह्यूमिक एसिड 10 ग्राम मिला करके 1 लीटर में दिया। ह्यूमिक एसिड बहुत अच्छे से काम करता है प्लांट की सॉइल के अंदर में जाने के बाद में ये जो ऑक्सीजन है उसकी मात्रा को बढ़ा देता है, रूट्स की ग्रोथ को ये बढ़ा देता है। तो आपको कभी भी प्लांट को अगर रिकवर करना है तो आपको सबसे पहला काम करना है, आप प्लांट की सॉइल के अंदर में ह्यूमिक एसिड अप्लाई करिए। ये सेकंड टाइम है जब मैंने पहली बार अप्लाई किया था, जब इसकी रिकवरी स्टार्ट करी थी, और आज मैंने वीडियो में आपको दिखाया है इसे तैयार करने के लिए, तो मैंने इसे अप्लाई कर दिया है इसी के अंदर में। ये सेकंड टाइम है जो मैंने ह्यूमिक एसिड इसमें अप्लाई किया है। ह्यूमिक एसिड प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये ऑक्सीजन को रूट्स तक पहुंचाने में मदद करता है, नाइट्रोजन की मात्रा भी बढ़ाने में मदद करता है, क्योंकि रूट्स आपकी ग्रोथ करना स्टार्ट करती हैं। जब अच्छा ऑक्सीजन मिलता है, हवा से भी ऑक्सीजन ले पाती हैं रूट्स, तो प्लांट की ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। अगर ऐसी कंडीशन में जब प्लांट डेड वाली कंडीशन में है और सफ़र कर रहा है और उसकी सॉइल के अंदर में हम पानी ज़्यादा दे देते हैं तो मिट्टी गीली हो जाने के कारण ऑक्सीजन की कमी और बढ़ जाती है, ऐसे में प्लांट ख़राब होता है। तो ह्यूमिक एसिड का इसके अंदर में रिजल्ट ये मिलता है कि सॉइल जैसे जैसे ड्राई होना चालू होगी और इसके साथ में ह्यूमिक एसिड खुद से भी ऑक्सीजन को खींचता है। आप इस चीज़ को यहाँ से ऐसे समझ सकते हैं, इस बॉटल के अंदर में ह्यूमिक एसिड रखा हुआ है और ये बॉटल मैंने नहीं दबाई है, खुद से मैंने नहीं पिचकाया है इसको, ये अपने आप पिचकी है क्योंकि इसके अंदर में ह्यूमिक एसिड करीब यहाँ तक भरा हुआ है। और जब इसके अंदर में ऑक्सीजन ख़त्म होती है खुद से, ह्यूमिक एसिड खींचता है ऑक्सीजन को, तो जैसे जैसे कम होती है तो बॉटल अंदर पिचकने लग जाती है। तो ये बॉटल खुद से पिचकी है, खुद से इसके साथ में ऐसा हुआ है क्योंकि ह्यूमिक एसिड ऑक्सीजन को खींचता है। तो यहाँ पे प्लांट भी इसी तरीके से ऑक्सीजन को खींचना स्टार्ट करेगा और यहाँ पे रिजल्ट भी वही मिला, रूट्स तक ऑक्सीजन का सर्कुलेशन बढ़ा, इसके कारण रूट्स के अंदर में फाइबर रूट्स बढ़ी, प्लांट के अंदर में ग्रोथ आना स्टार्ट हुई। और मुझे 9 जून को इसमें पहली बार हल्का सा ऐसा फुटाव देखने को मिला था और जब ये फुटाव देखने को मिला तो मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ा, मैंने प्लांट की और अच्छे से केयर करी, सही तरीके से वाटरिंग करी, सही तरीके से प्लांट की केयर करी। डेली मैं मॉनिटर करता था मेरे प्लांट को, नौ जून को पहली बार मैंने इसका पिक लिया था जब इसमें ग्रोथ दिखना स्टार्ट हुई थी। फिर उसके बाद में बारह जून को थोड़ा सा मुझे और ग्रोथ दिखा, पच्चीस जून को और अच्छा दिखा, अट्ठाईस जून को मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिले और साथ में तीन जुलाई को मैंने देखा कि इसमें लीव्स भी आना स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे प्लांट मेरा पूरे तरीके से रिकवर हो चुका है, अब इसमें ग्रोथ आना स्टार्ट हो गई है। करीब एक से डेढ़ महीने में इसमें लीव्स बहुत सारी देखने को मिलेंगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि प्लांट पहले भी घना था, अब इतना ज़्यादा घना हो जाएगा कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि क्या होगा, क्योंकि हर एक नोड से इसके अंदर में ग्रोथ देखने को मिल रही है। आप पास से देख सकते हैं जितने भी नोड एरियाज़ हैं सभी पे इसमें ग्रोथ है। जाने कितने इसके अंदर में नए नए ब्रांचेस निकलेंगे या आगे जाके समझ में आएगा। इसका आगे का रिजल्ट भी मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। सो ये था प्लांट का मेरा रिकवरी का प्रोसेस। आपको सबसे पहले प्लांट को रिकवर करते समय ये ज़रूर चेक कर लेना है कि प्लांट आपका क्यों ख़राब हो रहा है। मेरा प्लांट गर्मी और इसके साथ में ग्रोथ हार्मोन की कमी, जो कि मुझे समझ में आया है क्योंकि प्लांट अप्रैल के बाद में मई के बीच में ही फ्लावरिंग किया था और फ्लावरिंग के टाइम पे ज़्यादा ग्रोथ हार्मोन की रिक्वायरमेंट होती है, प्लांट को ज़्यादा बूस्ट करना पड़ता है, एनर्जी अपनी फ्लावरिंग के लिए डाइवर्ट करना पड़ता है और इसकी फ्लावरिंग नहीं हो पाई थी पूरी और प्लांट डेड होने लग गया था। तो दो में से कोई एक रीज़न है या दोनों ही हो सकता है कि ज़्यादा गर्मी और उसी समय पे फ्लावरिंग प्लांट को ख़राब करने का रीज़न हो सकती है। तो दोनों ही कारण हो सकते हैं, दोनों में से कोई एक। लेकिन जो भी था फाइनली ये रिज़ल्ट है कि मैं हैप्पी हूँ कि मेरा प्लांट जो है रिकवर कर गया और मेहनत यहाँ पे सक्सेसफुल हुई। बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन थी आपके साथ में शेयर करने के लिए। आपका भी प्लांट इसी तरीके से रिकवर कर सकता है अगर कोई भी प्रॉब्लम इस तरीके की हो रही है या प्रॉब्लम को आप आइडेंटिफाई करके अपने प्लांट को रिकवर करने जा रहे हैं। सो फ्रेंड्स, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पेज को फॉलो और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आगे भी इसी तरीके की यूज़फुल इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिले। टिल then के लिए friends, bye bye, thank you, happy gardening.